नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। ग्रहण काल की अवधि को धर्म, ज्योतिष और धार्मिक नजरिए से अशुभ समय माना जाता है। ग्रहण काल के दौरान लगने वाला सूतक काल भी अशुभ समय होता है, इसलिए ग्रहण काल की जो सावधानियां होती है इसे बरतना आपके लिए अति आवश्यक होता है, वरना इसका प्रभाव आपके जीवन पर पड़ता है और इसका दुष्परिणाम भी आपको भुगतना पड़ता है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे 10 जनवरी को साल 2020 का पहला चंद्र ग्रहण, जाने ग्रहण काल में क्या करें क्या ना करें, इसके साथ साथ बरते क्या सावधानियां ताकि आपके जीवन पर ग्रहण काल का कोई दुष्प्रभाव न पड़े। इसके साथ साथ गर्भवती महिलाएं को क्या सावधानियां बरतनी है, साथ में हम आपको ये भी बताएंगे राशि के हिसाब से आपको क्या सावधानियां बरतनी है। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। साल 2020 का पहला चंद्र ग्रहण 10 जनवरी को लगेगा। पहला चंद्र ग्रहण करीब 4 घंटे तक चलेगा और इस दौरान भारत समेत यूरोप, एशिया, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के लोग भी इस चंद्र ग्रहण को देख सकेंगे, लेकिन अमेरिका के लोग साल 2020 के इस पहले चंद्र ग्रहण को नहीं देख पाएंगे। ग्रहण अशुभ माना जाता है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि ग्रहण काल की अवधि को धर्म, ज्योतिष और धार्मिक नज़रिए से अशुभ माना जाता है, इसलिए इस समय आपको खास ध्यान रखना होता है, क्या नहीं करना होता है, क्या नहीं करना है, क्या करना है, इसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। लेकिन उसके पहले हम जानते हैं कि ग्रहण किस समय लगेगा और क्या होगा सूतक का समय। साल 2020 का पहला चंद्र ग्रहण कितने बजे से कितने बजे तक लगेगा और सूतक कितने बजे लगेगा। देखिए, सूतक 10 जनवरी को आपको सुबह लगभग 12 बजे के आसपास ही सूतक काल लग जाएगा। ग्रहण काल 10 जनवरी को रात दस बजकर के सैंतीस बजे शुरू होगा और 11 तारीख को सुबह यानी दो बजकर के बयालीस मिनट पर यह खत्म हो जाएगा। यानी साल का पहला चंद्र ग्रहण करीब 4 घंटे तक अपना असर पूरे दुनिया पर दिखाएगा। अब हम जानते हैं कि आखिर सूतक काल क्या होता है। काफ़ी लोग हमसे पूछते हैं कि सूतक का मतलब क्या होता है, क्या होता है सूतक काल और सूतक काल में क्या नहीं करना चाहिए और क्या करना चाहिए।
देखिए, सूतक का तात्पर्य खराब समय या ऐसा समय जब प्रकृति अधिक संवेदनशील होती है, अतः घटना दुर्घटना होने की संभावना सूतक काल में बढ़ जाती है। सूर्य ग्रहण में सूतक का प्रभाव 12 घंटे पहले और चंद्र ग्रहण में सूतक का प्रभाव 9 घंटे पहले से ही शुरू हो जाता है। तो सूर्य या चंद्र ग्रहण दिखाई देने पर ही सूतक का नियम लागू होता है। अगर हमारे देश में सूर्य या चंद्र ग्रहण दिखाई न दे तो सूतक का नियम लागू नहीं होता है। अगर ये दिखाई दे तभी इसका नियम लागू होता है। अब है कि चंद्रग्रहण काल का क्या होता है विशेष स्थिति। हम आपको यहाँ बता दें कि जब पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच आता है तब चंद्रग्रहण लगता है। अब चंद्रग्रहण क्यों लगता है? काफी लोग ये भी पूछते हैं कि आखिर चंद्रग्रहण क्यों लगता है। इसके दो कारण है, एक है धार्मिक और दूसरा है खगोलीय। धार्मिक मतों के अनुसार राहु ग्रह जब पूर्णिमा के दिन चंद्रमा को ग्रस लेता है तो चांद कुछ समय के लिए छिप जाता है। इस घटना को चंद्रग्रहण कहते हैं। वहीं खगोल शास्त्र के अनुसार चंद्रग्रहण एक खगोलीय घटना है जब पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करते हुए चंद्रमा और सूर्य के बीच में आ जाती है तो चंद्रमा उससे ढक जाता है और चंद्रमा तक सूर्य की किरणें नहीं पहुंचती है और इसे ही हम चंद्रग्रहण कहते हैं। अब हम ये जानते हैं कि 2020 का चंद्र ग्रहण कब कब लगने वाला है इस साल में। देखिए, इस साल चार चंद्र ग्रहण लगेंगे, जिसमें पहला 10 जनवरी को, दूसरा 5 जून को, तीसरा 5 जुलाई को और चौथा 30 नवंबर को चंद्र ग्रहण लगेगा। इसके साथ साथ इस साल दो सूर्य ग्रहण भी होंगे। पहला सूर्य ग्रहण होगा 21 जून को और दूसरा सूर्य ग्रहण होगा 14 दिसंबर को। चंद्र ग्रहण के दौरान सावधानियां बरतनी है, क्या करें करें इसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे, लेकिन इसके पहले हम जानते हैं कि सूतक के दौरान क्या करना होता है। देखिए, <clears throat> चंद्र ग्रहण लगने से 9 घंटे पहले ही सूतक काल शुरू हो जाएगा। इसके बाद से मंदिरों के फाटक बंद हो जाएंगे। गर्भवती महिलाएं सूतक काल के दौरान घर से बाहर नहीं निकलेंगे। ग्रहण काल की सावधानियां। देखिए, ग्रहण काल में जो ग्रहण काल की सावधानियां होती है इसे बरतना आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। तो धार्मिक मान्यताओं के अनुसार चंद्र ग्रहण या सूर्य ग्रहण के समय भगवान का स्मरण करना चाहिए। इस दौरान भोजन करने, सोने, शुभ या नए कार्य करने, जल पीने, केश बनाने, मंजन करने, वस्त्र धोने, संभोग करने आदि को वर्जित माना गया है।
ग्रहण काल के समय चांद या सूरज को देखना भी वर्जित माना गया है। ऐसी मान्यता है कि ग्रहण के समय चंद्रमा या सूरज को देखने से व्यक्ति पर बुरा प्रभाव पड़ता है। तो आपको चंद्रग्रहण के समय चांद को नहीं देखना है और सूर्य ग्रहण के समय सूरज को नहीं देखना होता है। ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को भी विशेष रूप से सतर्कता बरतने की जरूरत बताई गई है। ग्रहण काल में सूर्य या चंद्रमा के दर्शन करने से गर्भवती महिलाओं के बच्चों पर इसका दुष्प्रभाव पड़ता है, इसलिए गर्भवती महिलाएं अपना खास ध्यान रखें। अब जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ग्रहण काल में जप और ध्यान और सिद्धि करना क्यों महत्वपूर्ण माना जाता है। मैंने आपको बताया कि ग्रहण काल में आप मूर्ति पूजा नहीं कर सकते हैं। मूर्ति पूजा करना निषेध माना जाता है। आप ना तो मूर्ति को स्पर्श कर सकते हैं और ना ही मूर्ति पूजा कर सकते हैं। सारे मंदिर के दरवाजे बंद हो जाते हैं। लेकिन ग्रहण के समय में संयम रख करके आप जप ध्यान कर सकते हैं। स्नान करके भगवान का मनन करें और जो भी आपके आराध्य देव है उनका ध्यान करें। फिर जो चंद्रमा का मंत्र है ओम चंद्रमसे नमः, इस मंत्र का कम से कम आप एक सौ आठ बार जप कर सकते हैं। चंद्रग्रहण के समय आप हनुमान चालीसा का भी सिद्धि कर सकते हैं। अगर आपने चंद्रग्रहण के दौरान कम से कम एक सौ आठ बार हनुमान चालीसा पढ़ लिया तो आपकी हनुमान चालीसा सिद्ध हो जाएगी और ये आपके लिए काफ़ी काम का भी साबित हो सकता है। देखिए, ग्रहण काल को हम क्यों महत्वपूर्ण मानते हैं, क्यों इस समय जप और तप करना काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। देखिए, विज्ञान कहता है कि ग्रहण के समय चंद्रमा, पृथ्वी, सूर्य एक ही रेखा में आते हैं और यह स्थिति काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। चूंकि मानव शरीर में भी तीन तत्व होते हैं, आत्मा जो सूर्य होता है, मन माइंड जो चंद्रमा होता है, जो आपका शरीर है वो पृथ्वी होता है। तो सूर्य जो आत्मा है, चंद्रमा जो मन है, पृथ्वी जो शरीर है, एक ही रेखा में आ जाता है, उनका अलाइनमेंट हो जाता है। और इस अलाइनमेंट की वजह से आप जो भी जप करते हैं, जो भी ध्यान करते हैं, इसका प्रभाव कई गुना ज़्यादा आपकी ज़िंदगी पर पड़ता है। इसलिए इस दिन चंद्रग्रहण के समय अगर आप जप करते हैं, तप करते हैं, ध्यान करते हैं, मंत्र का जाप करते हैं, तो ये मंत्र जाप निश्चित रूप से आपके सिद्ध हो जा सक हो जाते हैं। अब जो ग्रहण काल में जप और ध्यान ये काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया।
अब है कि सूतक और ग्रहण काल में आप क्या ना करें। ये काफी महत्वपूर्ण होता है कि आपको ग्रहण काल में या सूतक काल में क्या नहीं करना चाहिए। देखिए, सबसे पहली बात, सूतक काल में या ग्रहण काल में भोजन ना तो पकाना चाहिए और ना ही भोजन करना चाहिए। माना जाता है पका हुआ भोज पदार्थ ग्रहण लगने तक पूरी तरह से जहर में बदल जाता है, इसलिए आप इस समय भोजन ना तो पकाएं और न ही भोजन करें। सूतक काल में भगवान की मूर्ति को ना तो आप स्पर्श करें ना ही पूजा करें, लेकिन भगवान का आप ध्यान और मंत्र जाप कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। ग्रहण काल के दौरान व्यसन से दूर रहे, अपराध, बुरे काम, बुरे विचार और झूठ से दूर रहें, क्योंकि इस समय किए गए बुरे कार्य का प्रभाव कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ग्रहण काल में अगर आप मंत्र जाप करते हैं तो इसका प्रभाव भी कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आप कोई बुरा काम करते हैं तो इसका प्रभाव भी कई गुना ज़्यादा आपकी ज़िंदगी पर पड़ता है। इसलिए ग्रहण काल में आप कोई बुरा काम ना करें। देखिए, <clears throat> ग्रहण काल के दौरान तुलसी के पौधे का भी आपको स्पर्श नहीं करना चाहिए और न ही तुलसी के पत्ते को भी तोड़ना चाहिए। बेहतर होगा कि घर में जहां भी देव प्रतिमाएं या मंदिर है वहां पर आप पर्दा डाल दें या पट बंद कर दें, चूँकि इस समय मूर्ति पूजा करना या मूर्ति को स्पर्श करना भी अच्छा नहीं माना जाता है। सूतक काल में नए काम की भी शुरुआत करने से आपको बचना चाहिए। कोई भी नया काम आप चंद्रग्रहण काल में या सूतक काल में आपको नहीं करना चाहिए। इसके साथ साथ ग्रहण काल के दौरान या सूतक काल के दौरान सिर पर तेल लगाना नहीं चाहिए, शरीर को खुजलाना भी नहीं चाहिए। ग्रहण के समय पति और पत्नी को शारीरिक संबंध से बचना चाहिए। इस दौरान यदि गर्भ ठहर गया तो संतान विकलांग तक या मानसिक रूप से विक्षिप्त तक भी पैदा हो सकता है, इसीलिए आप इन चीज़ों का ध्यान रखें। इसके साथ साथ सूतक काल में सिलाई कढ़ाई का भी काम आपको नहीं करना चाहिए, ये करना भी वर्जित है। ग्रहण को कभी भी नंगी आंखों से नहीं देखना चाहिए, ये आपके आंख को बर्बाद कर सकता है, डैमेज कर सकता है। इसलिए आप कोशिश करें कि आप नंगी आंखों से ग्रहण को कभी भी ना देखें। अब ये महत्वपूर्ण है कि ग्रहण काल में आपको क्या करना चाहिए। मैंने आपको बताया कि ग्रहण काल में आपको क्या नहीं करना चाहिए, लेकिन ग्रहण काल में आप क्या करें। देखिए, ग्रहण काल में पूजन से ग्रहों की पीड़ा से मुक्ति मिलती है तथा चंद्र ग्रहण के समय संयम रख करके जप ध्यान करने से कई गुना फल मिलता है, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया है। इसलिए स्नान करके भगवान का मनन करें और जो भी आपके आराध्य देव है उनका ध्यान करें, फिर मंत्र का जाप करें, ओम श्रीम श्रीम चंद्रमसे नमः। इस मंत्र का कम से कम आप एक सौ आठ बार जप करें।
देखिए, ग्रहण के उपरांत स्नान कर यथासंभव किसी जरूरतमंद को आप दान करें। ग्रहण काल में आपको सोना भी नहीं चाहिए। जो ग्रहण की समाप्ति हो जाती है उसके बाद आप स्नान कर लीजिए और स्नान करने के बाद किसी भी जरूरतमंद को आप दान अवश्य करें। घर में रखे हुए पानी में कुसा डाल देनी चाहिए, इससे आपकी पानी दूषित नहीं होती है। क्योंकि ग्रहण काल के दौरान पानी पर इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी पानी दूषित ना हो ग्रहण के प्रभाव से, तो उसमें आप एक कुसा घास होती है उसे डाल दीजिए। ग्रहण के दौरान तुलसी पत्ता भी आपको नहीं तोड़ना चाहिए और इसे सूतक काल में ही आप ना तोड़ें, ये आपके लिए बेहतर होगा। यदि कुछ विशेष भोजन है तो आप फेंकना उसे नहीं चाहते हैं तो सूतक काल से पहले तुलसी का पत्ता आप उसमें डाल दीजिए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ग्रहण काल में आपको ना तो भोजन पकाना चाहिए और ना ही खाना चाहिए, लेकिन अगर कोई भोजन पका हुआ है उसे आप फेंकना नहीं चाहते हैं तो सूतक काल या ग्रहण काल से पहले उसमें आप तुलसी के पत्ते डाल दीजिए, इससे आपका भोजन दूषित नहीं होगा। स्नान करके आप भगवान का मनन करें, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है, और धार्मिक पुस्तक पढ़ें, सोच को सकारात्मक रखें, अच्छे अच्छे विचार और भाव मन में लाएं, अपने मन को शांत रखें। अब है कि चंद्रग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को विशेष ध्यान रखना चाहिए। देखिए, चंद्रग्रहण का या सूर्य ग्रहण का गर्भवती महिलाओं पर खास प्रभाव पड़ता है, इसलिए इस दौरान गर्भवती महिलाओं को विशेष ध्यान रखना चाहिए। चंद्रग्रहण को या चंद्रग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं के लिए हानिकारक माना जाता है। चंद्रग्रहण के दौरान घर के अंदर ही गर्भवती महिलाओं को रहना चाहिए, न तो चंद्रग्रहण को देखे न ही उससे आने वाली किरणें अपने शरीर पर पड़ने दे। ये गर्भवती महिलाओं के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। चंद्रग्रहण के दौरान न तो कोई चीज़ गर्भवती महिलाओं को खाना चाहिए और न ही पीना चाहिए। गर्भवती महिलाएं सोच को सकारात्मक रखें, क्योंकि उसका सीधा प्रभाव आपके होने वाले बच्चे पर पड़ता है। ज़्यादा से ज़्यादा मन ही मन ईश्वर का ध्यान करना चाहिए गर्भवती महिलाओं को, चूँकि ये आपके बच्चे के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। चंद्रग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को कैंची या सुई जैसी नुकीली और धारदार वस्तुओं का भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। चंद्रग्रहण खत्म होने के बाद आपको फिर से स्नान कर लेना चाहिए, चाहे आप गर्भवती महिला हो या कोई अन्य लोग भी हो, उसे भी स्नान अवश्य करना चाहिए चंद्रग्रहण की समाप्ति के बाद। देखिए, ग्रहण का हर राशि पर कुछ न कुछ प्रभाव पड़ता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ग्रहण का हर राशि पर अच्छा या बुरा असर देखने को मिलता है। इस चंद्रग्रहण के दौरान चंद्रमा मिथुन राशि में विराजमान रहने वाले हैं, जिसकी वजह से मिथुन राशि के जातकों को विशेष सावधानी बरतने की जरूरत है। हम आपको एक एक करके बताते हैं कि किस राशि पर इस चंद्रग्रहण का क्या प्रभाव पड़ेगा और क्या सावधानियां आपको बरतनी है। सबसे पहली राशि मेष राशि पर इस ग्रहण का क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए, चंद्रग्रहण 2020 मेष राशि के जातकों के लिए मिला जुला असर लेकर आएगा। इस ग्रहण की वजह से मेष राशि के जातकों के पराक्रम में वृद्धि होगी, लेकिन परिवार में किसी सदस्य को कोई कष्ट हो सकता है। वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों के लिए ये चंद्र ग्रहण धन हानि के संकेत लेकर आएगा। इस दौरान वृषभ राशि के जातकों को अपने वाणी पर नियंत्रण रखना चाहिए, वरना उनका किसी के साथ लड़ाई झगड़ा भी हो सकता है। मिथुन राशि। चंद्रग्रहण का सबसे ज़्यादा प्रभाव मिथुन राशि पर देखने को मिलेगा। मिथुन राशि के लिए चंद्रग्रहण अच्छा प्रभाव लेकर नहीं आया है। इस राशि के जातकों को इस ग्रहण की वजह से मानसिक कष्ट या परिवार में कलह झेलनी पड़ सकती है। कर्क राशि कर्क राशि के जातकों के लिए चंद्रग्रहण बेहद प्रभावशाली रहने वाला है। ग्रहण की वजह से आपका खर्च में बढ़ोतरी हो सकती है या फिर आपको बिना किसी कारण के भी यात्रा पर जाना पड़ सकता है। आप इन चीज़ों का ध्यान रखें। सिंह राशि। यह चंद्रग्रहण सिंह राशि के जातकों को अप्रत्याशित लाभ देने के साथ उनकी आय में भी वृद्धि कर सकता है। इस राशि के जातकों के लिए धन प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। कन्या राशि। कन्या राशि के लिए ग्रहण का असर मिला जुला रहने वाला है। इस राशि के जातकों को इस समय अपनी सेहत पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। तुला राशि। इस राशि के जातकों के लिए यह ग्रहण कुछ अच्छा समय लेकर नहीं आ रहा है। इस दौरान आपके काम बिगड़ सकते हैं। परिवार में व्यर्थ का वाद विवाद हो सकता है। वृश्चिक राशि। इस राशि के लिए यह चंद्रग्रहण किसी दुर्घटना और धन हानि के योग बना रहा है। ऐसे में इस राशि के लोगों को इस दौरान विशेष सावधानियाँ बरतना चाहिए। धनु राशि। चंद्रग्रहण का असर इस राशि के जातकों के लिए रिश्तों पर पड़ता नज़र आ रहा है। परिवार या सहयोगी कारोबारी से आपका विवाद हो सकता है। आप इन चीज़ों का ध्यान रखें। मकर राशि। मकर राशि के लिए ग्रहण अच्छा योग लेकर आया है। इस दौरान आपके शत्रुओं से आपको निजात मिलेगी, लेकिन आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना होगा। खास करके पानी से होने वाले रोगों को लेकर आप सतर्कता बरतें। कुंभ राशि। कुंभ राशि के लोगों के लिए चंद्रग्रहण शुभ फलदायक है। प्रेम संबंधों के लिए भी समय ठीक रहेगा। हालाँकि परिवार में किसी का स्वास्थ्य खराब हो सकता है, इसका ध्यान रखें। मीन राशि। इस राशि के लिए यह ग्रहण मिले जुले परिणाम लेकर आया है। इस दौरान एक तरफ़ आपका स्वास्थ्य खराब होगा तो दूसरी तरफ़ आपके लिए व्यापार में सफलता के योग बनते नज़र आ रहे हैं। इस राशि के जातक इस दौरान भूमि या प्रॉपर्टी बेचते समय आप अपना सतर्कता बरतें। तो आज मैंने आपको बताया कि राशि के हिसाब से किस तरह से आपके ऊपर चंद्र ग्रहण का प्रभाव पड़ेगा और इस चंद्र ग्रहण के दौरान आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इन चीज़ों को समझ करके चंद्र ग्रहण के बुरे प्रभाव से बच सकेंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।